जय हिंद मित्रों, history bysn में आपका स्वागत है। <clears throat> मित्रों, आज हम उत्तर प्रदेश विशेष से संबंधित बड़े ही महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर लेके उपस्थित हैं, जो कि उत्तर प्रदेश राज्य की समस्त परीक्षाओं में आए हुए हैं और भविष्य में इन्हीं में से आ सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, निम्न में से किस नदी को राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक के रूप में प्रयुक्त किया जा रहा है? तो इसमें देखते हैं, इसमें ए सही है, गंगा को। और कहाँ से कहाँ तक? इलाहाबाद से ये जो है <clears throat> इलाहाबाद से हावड़ा तक जो है इसको इस्तेमाल किया जाता है। अगला सवाल देखते हैं, उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर कौन है? <clears throat> बड़ा ही महत्वपूर्ण, ये कई बार पूछा गया है, तो इसमें डी सही है, शारदा नहर जो उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला सवाल देखते हैं, निम्न में से कौन उत्तर प्रदेश की पेयजल परियोजना है? तो इसमें देखते हैं पेयजल परियोजना इसमें कौन सी है उत्तर प्रदेश की, तो इसमें सी सही है, गोकुल बैराज परियोजना जो है ये पेयजल परियोजना है, यानी यहाँ से जो है गोकुल और मथुरा को जो है पानी सप्लाई किया जाता है पीने के लिए। अगला सवाल देखते हैं, केंद्र द्वारा किस नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया है? तो केंद्र द्वारा किस नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया है? इसमें ए सही है, गंगा नदी को जो है राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, हथनी कुंड परियोजना किस नदी पर स्थित है? बड़ा ही महत्वपूर्ण है, तो इसमें सी सही है, यमुना नदी पर स्थित है हथनी कुंड बैराज। नेक्स्ट देखते हैं, अगला सवाल है, अगला सवाल देखते हैं, माता टीला परियोजना है यानी किस नदी पर स्थित है ये पूछा गया है, माता टीला परियोजना। तो इसमें देखते हैं, इसमें ए सही है, बेतवा नदी पे स्थित है, <clears throat> झांसी जिले में पड़ता है। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें मिलान करने के लिए है, पूछ रहा कि निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है। तो ये राजघाट परियोजना जो है ये यमुना नदी से संबंधित नहीं है। बाकी रानी लक्ष्मी बांध, रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना ये बेतवा नदी सही है। रिहंद बांध ये रिहंद नदी पे, माता टीला बांध ये बेतवा नदी सही है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है ये पूछा गया है। तो इसमें देखते हैं, बिठूर जो गंगा नदी सही है, गोरखपुर राप्ती नदी पे, जौनपुर जो है सई नदी पे नहीं है। जौनपुर जो है जौनपुर जो है ये गो, गोमती नदी पे स्थित है जौनपुर, बाकी सब सही है। नेक्स्ट देखते हैं, राजघाट बांध एवं नहर परियोजना उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश सरकार के बराबर बराबर सहयोग वाली संयुक्त परियोजना है जो बनाई जा रही है, यानी किस नदी पर बनाई जा रही है ये पूछा गया है। तो इसमें देखते हैं, ये बेतवा नदी पर बनाई जा रही है, इसमें सी सही है, बेतवा नदी बनाई जा रही है, बड़ा महत्वपूर्ण है ये उत्तर प्रदेश और यानी यूपी एमपी की ये संयुक्त परियोजना है। नेक्स्ट देखते हैं, अगला है, निम्न में से कौन सा बांध बेतवा नदी पर बनाया गया है? <clears throat> तो ये पूछा गया है, तो इसमें सी डी सही है, राजघाट बांध जो है बेतवा नदी पर बनाया गया है। नेक्स्ट देखते हैं, फुलहर झील भारत के किस राज्य में स्थित है? तो फुलहर झील उत्तर प्रदेश में स्थित है। ये पीलीभीत जिले से निकलती है फुलहर झील, पूछा गया है, बड़ा महत्वपूर्ण है फुलहर झील के बारे में। नेक्स्ट देखते हैं, परीक्षा बांध किस नदी पर अवस्थित है? तो इसमें देखते हैं, इसमें ए सही है, बेतवा नदी पर स्थित है परीक्षा बांध। नेक्स्ट देखते हैं, 110 मीटर ऊंचा बिहार जलप्रपात प्रदेश की किस नदी पर स्थित है? बड़ा ही महत्वपूर्ण है इसमें, ये भी सही है, इसमें टोंस नदी पर स्थित है परीक्षा बांध, क्या नाम, बिहार जल विद्युत परियोजना। नेक्स्ट देखते हैं, <clears throat> उत्तर प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? मोस्ट है, तो इसमें डी सही है, रामगंगा जो है, है रामगंगा नदी पर बना है उत्तर प्रदेश में सबसे ऊंचा बांध। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से किस नदी का तटवर्ती क्षेत्र अवनलिका क्षरण के लिए प्रसिद्ध है? बड़ा ही महत्वपूर्ण ये भी पूछा गया है, तो इसमें सी सही है, चंबल नदी का क्षेत्र जो अवनलिका पर्दन या क्षरण के कारण जो है मशहूर है। अगला सवाल देखते हैं, निम्न में से कौन सी नदी ब्रह्मघाट नामक स्थान पर करनाली नदी से मिलती है और घाघरा नदी बन जाती है? तो इसमें देखते हैं, इसमें भी सही है, शारदा जो है मिलती है और घाघरा बन जाती है शारदा। अगला सवाल, निम्न में से किस नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है? तो इसमें सी सही है, ये राप्ती नदी के तट पर स्थित है गोरखपुर। अगला सवाल देखते हैं, निम्न में से कौन नदी उत्तर दिशा में नहीं बहती है? अब उत्तर दिशा में देखते हैं कौन सी नदी नहीं बहती है, तो इसमें डी सही है, गंडक नदी जो उत्तर दिशा में नहीं बहती है, बाकी चंबल, बेतवा, केन ये जो उत्तर दिशा में बहती हैं। अगला सवाल देखते हैं, मिलान करने के लिए है, <clears throat> यानी कौन जो किस नदी के तट पर स्थित है ये पूछा गया है। तो इसमें देखते हैं, चित्रकूट जो है मंदाकिनी नदी के तट पे है, जौनपुर जो है ये गोमती नदी के तट पे स्थित है, मथुरा जो है यमुना नदी के तट पे स्थित है, अयोध्या जो है सरयू नदी के तट पे स्थित है। अगला सवाल देखते हैं, भारत के किस राज्य में सर्वाधिक सिंचाई नलकूपों से होती है? तो इसमें देखते हैं, इसमें डी सही है, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक सिंचाई नलकूपों से होती है। अगला सवाल, निम्न में कौन सबसे लंबी नहर है? <clears throat> तो इसमें देखते हैं सबसे लंबी नहर कौन सी है, तो इसमें बी सही है, शारदा नहर जो है सबसे लंबी नहर है। नेक्स्ट देखते हैं, ये भी सूची एक को सूची दो से मिलान करने के लिए है, तो आइए देखते हैं इसमें तो इसमें देखते हैं, इसमें रुद्रप्रयाग जो है अलकनंदा और मंदाकिनी नदी के तट पर स्थित है, ये संगम पे स्थित है। नंद प्रयाग जो है अलकनंदा और नंदाकिनी यहाँ पे चार नंबर पे है वो स्थित है। और कर्णप्रयाग जो है अलकनंदा और पिंडार नदी के तट पे स्थित है। और आगे है देवप्रयाग, भागीरथी और अलकनंदा के नदी के तट पर स्थित है ये। तो ये इसका एक क्रम है। अगला सवाल देखते हैं, निम्न नगरों में कौन गंगा के दाहिने किनारे पर नहीं है? तो गंगा के दाहिने किनारे पर नहीं स्थित है, तो इसमें सी सही है, वाराणसी जो है गंगा के दाहिने किनारे पे नहीं है। <clears throat> बाकी जो है प्रयागराज, हरिद्वार, कानपुर, ये सब जो है गंगा के दाहिने किनारे पर स्थित है। अगला सवाल देखते हैं, उत्तर प्रदेश एवं मध्य प्रदेश राज्यों की संयुक्त राजघाट नदी घाटी परियोजना स्थापित की गई है, किस नदी पर स्थापित की गई ये पूछा गया है। तो इसमें डी सही है, बेतवा नदी पर स्थित है, ये स्थापित की गई बेतवा नदी पे। नेक्स्ट देखते हैं, उत्तर प्रदेश में सिंचाई के मुख्य साधन हैं कौन कौन से, ये पूछा गया है। तो इसमें उत्तर प्रदेश में देखते हैं तो <clears throat> इसमें पूछा है इनके महत्व के घटते क्रम में सही का चयन कीजिए, तो ये पूछा गया है। तो नंबर एक नलकूप है, नंबर दो नहरें हैं, और नंबर तीन तालाब कुएं, और नंबर चार अन्य साधन। तो इसके जो है दो एक तीन चार ये इसका क्रम है। तो दो एक तीन चार के हिसाब से इसमें बी सही होगा। अगला सवाल देखते हैं, इसमें पूछ रहा है नदियों का उद्गम। उत्तर प्रदेश की निम्न नदियों में से किस किनके उद्गम हिमालय से नहीं हुए हैं, ये मिलान करने के लिए है। कौन कौन सी नदी का उद्गम जो है <clears throat> हिमालय से नहीं होता। तो इसमें देखते हैं एक और तीन, गोमती और बेतवा का उद्गम जो है, यानी एक और तीन, गोमती और बेतवा का उद्गम जो है हिमालय से नहीं होता है, गोमती बेतवा का, इसका मतलब सही सही है। बाकी रामगंगा और शारदा का उद्गम जो है हिमालय से होता है। नेक्स्ट देखते हैं, गोविंद बल्लभ पंत सागर अवस्थित है, कहाँ पे अवस्थित है ये पूछा गया है। तो इसमें डी सही है, सोनभद्र जिले में स्थित है। <clears throat> नेक्स्ट देखते हैं, अर्जुन बांध नहर से लाभान्वित जिला है कौन सा होता है? अर्जुन बांध से लाभान्वित, तो इसमें डी सही है, हमीरपुर जिला जो है लाभान्वित होता है। नेक्स्ट देखते हैं अगला सवाल, रानी लक्ष्मीबाई बांध, रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना, तो इसमें देखते हैं रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना अवस्थित है, कहाँ पे अवस्थित है ये पूछा गया है। तो इसमें ये सही है, बेतवा नदी पे स्थित है रानी लक्ष्मीबाई बांध परियोजना। अगला सवाल देखते हैं, <clears throat> गोविंद बल्लभ पंत सागर जलाशय स्थित है, कहाँ पे स्थित है गोविंद बल्लभ पंत जलाशय? तो ये उत्तर प्रदेश में स्थित है, ये उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में स्थित है। अगला सवाल, उत्तर प्रदेश में सिंचाई का सबसे बड़ा स्रोत है क्या है? तो इसमें सी सही है, नलकूप द्वारा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में नलकूपों द्वारा सिंचित भूमि क्षेत्र सबसे अधिक है कहाँ पे? <clears throat> तो नलकूपों द्वारा सिंचित जो इसमें सी सही है, उत्तर प्रदेश जो है में स्थित है, सिंचाई का सबसे अधिक जो है नलकूपों द्वारा होती है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में कौन नदी यमुना की सहायक नदी नहीं है? <clears throat> तो यमुना की सहायक नदी इसमें डी सही है, कल्याणी नदी जो है यमुना की सहायक नदी नहीं है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में कौन नदी उत्तर प्रदेश में प्रवाहित नहीं होती? तो इसमें देखते हैं उत्तर प्रदेश में कौन सी प्रवाहित नहीं नदी नहीं होती, तो इसमें सी सही है, गंडक नदी जो उत्तर प्रदेश में प्रवाहित नहीं होती, ये गंडक बिहार में प्रवाहित होती है। बाकी सोन सोन नदी, हिंडन नदी, शारदा नदी, ये सब उत्तर प्रदेश में प्रवाहित होती हैं। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन एक कौन सा एक बांध उत्तर प्रदेश में नहीं है? तो उत्तर प्रदेश में देखते हैं कौन सा बांध <clears throat> नहीं है, तो अड़वा बांध जो है उत्तर प्रदेश में नहीं है। अगला सवाल देखते हैं, ओबरा जल विद्युत केंद्र किस नदी पर बनाया गया है? तो ओबरा जल विद्युत केंद्र जो है इसमें सी सही है, रिहंद नदी पर बनाया गया है, मोस्ट है। अगला सवाल देखते हैं, नरोरा आणविक संयंत्र अवस्थित है, ये कहाँ पे अवस्थित है ये पूछा गया है। तो इसमें देखते हैं, इसमें डी सही है, बुलंदशहर में नरोरा नामक स्थान पर स्थित है, जो कि गंगा नदी के तट पे है। नेक्स्ट देखते हैं, रिलायंस समूह द्वारा 1200 मेगावाट के ताप विद्युत स्टेशन की स्थापना की गई है, कहाँ पे की गई है? इसमें बी सही है, रोजा में। नेक्स्ट नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से किस स्थान पर एक नाभिकीय ऊर्जा परियोजना है? तो कहाँ पे है? इसमें डी सही, नरोरा में, जो कि बुलंदशहर में पड़ता है। नेक्स्ट देखते हैं, माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो इसमें देखते हैं, माता टीला बांध जो है किस नदी पे स्थित है? माता टीला बांध किस राज्य में स्थित है, किस नदी, अच्छा माता टीला बांध किस नदी पर, तो इसमें देखते हैं, इसमें बेतवा नदी के तट पे स्थित है। अगला सवाल देखते हैं, अगला देखते हैं, निम्न में कौन तापी परियोजना नहीं है? तो इसमें ऐसे ही है, हिंद रिहंद नदी पे जो ये जल विद्युत है, बाकी परीक्षा, हरदुआगंज, चंदौसी, ये सब तापी परियोजना है। अगला सवाल देखते हैं, ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती? <clears throat> ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती, इसमें डी सही है, सौर ऊर्जा के, सौर ऊर्जा से किसी प्रदूषण की समस्या नहीं होती। नेक्स्ट देखते हैं, प्रदेश में, प्रदेश के किस नहर पर सर्वाधिक जल विद्युत उपकेंद्र, विद्युत उत्पादन केंद्र स्थित है? बड़ा ही महत्वपूर्ण है, तो इसमें ए सही है, ऊपरी गंगा पे जो है सर्वाधिक जल विद्युत केंद्र स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं, प्रदेश में विद्युत ऊर्जा का सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत है, क्या है सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत? इसमें सी सही है, तापीय ऊर्जा जो है यानी कोयले से जो विद्युत पैदा की जाती है वो है। नेक्स्ट देखते हैं, प्रदेश में निम्न तापीय संयंत्रों में कौन एनटीपीसी का नहीं है? तो इसमें देखते हैं, इसमें सी सही है, ओबरा जो है एनटीपीसी का नहीं है, बाकी ऊंचाहार संयंत्र, टांडा संयंत्र, औरैया संयंत्र ये एनटीपीसी का है। नेक्स्ट देखते हैं, शीतला जल विद्युत परियोजना स्थित है, बड़ा ही महत्वपूर्ण है, ये ये सही है, झांसी में स्थित है, मोस्ट है, अभी पूछा नहीं गया कभी भी एग्जाम में, उत्तर प्रदेश पीसीएस आरओ आरओ से संबंधित परीक्षा में पूछा जा सकता है। अगला सवाल देखते हैं, अगला है, प्रदेश के एकमात्र विद्युत परमाणु विद्युत ऊर्जा केंद्र नरौरा बुलंदशहर की प्रथम इकाई चालू हुई, कब हुई थी ये पूछा गया है, तो इसमें सी सही है, ये प्रथम इकाई उन्नीस सौ इक्यानवे में चालू हुई और द्वितीय इकाई उन्नीस सौ बानवे में चालू हुई, <clears throat> ये जुलाई उन्नीस सौ बानवे में चालू हुई है। अगला सवाल देखते हैं, प्रदेश के वैकल्पिक ऊर्जा के विकास के लिए वैकल्पिक ऊर्जा विकास संस्थान की स्थापना कब की गई? बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो इसमें भी सही है, उन्नीस सौ तिरासी में ये चालू की गई, स्थापना की गई इसकी। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश परमाणु ऊर्जा केंद्र स्थापित किया गया कहाँ पे? इसमें सी सही है, नरौरा में स्थापना की गई इसकी। मोस्ट है, अक्सर पूछा जाता है क्योंकि उत्तर प्रदेश का एकमात्र परमाणु ऊर्जा केंद्र है। नेक्स्ट है, ओबरा ताप विद्युत केंद्र की स्थापना किस देश के सहयोग से की गई? ओबरा, तो इसमें देखते हैं, इसमें ए सही है, सोवियत संघ के, सोवियत रूस के सहयोग से की गई है, मोस्ट है, ये भी अक्सर पूछा जाता है। नेक्स्ट है, माता टीला बांध किस राज्य में स्थित है? <clears throat> तो माता टीला बांध इसमें सी सही है, उत्तर प्रदेश में स्थित है, झांसी जिले में। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित एनटीपीसी संयंत्रों में कौन गैस आधारित है? तो इसमें देखते हैं कौन गैस आधारित है, तो इसमें डी सही है, दादरी जो है ये गैस पे आधारित है। नेक्स्ट देखते हैं, फ्रांस के सहयोग से एक बृहत सौर ऊर्जा प्लांट की स्थापना की गई है, कहाँ पे की गई है? फ्रांस के सहयोग से, तो इसमें डी सही है, मिर्जापुर में स्थापना उसकी की गई है। नेक्स्ट है, राज्य का पहला तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र बनाया जा रहा है, कहाँ पे बनाया जा रहा है? तो इसमें देखते हैं, इसमें डी सही है, रिहंद बांध पे बनाया जा रहा है, मोस्ट है ये भी, अक्सर ये जो पूछा गया है। तो अगला देखते हैं, नेक्स्ट देखते हैं, बखिरा पक्षी विहार स्थित है, तो इसमें भी सही है, संत कबीर नगर में स्थित है, मोस्ट है, कई बार पूछा गया है। अगला देखते हैं, निम्न वृक्षों में से कौन सा वृक्ष पर्यावरणीय संकट उत्पन्न करता है? तो इसमें डी सही है, यूकेलिप्टस, जिसे सफेदा कहते हैं, यूकेलिप्टस जो है। नेक्स्ट देखते हैं, प्रदेश में नवाबगंज पक्षी विहार कहाँ स्थित है? तो इसमें देखते हैं नवाबगंज पक्षी विहार कहाँ स्थित है, तो इसमें डी सही है, उन्नाव में स्थित है। आप गोंडा मत लगाइएगा, उन्नाव में ये भी मोस्ट है। अक्सर नवाबगंज जो गोंडा में पड़ता है तो इसलिए नवाबगंज पक्षी विहार पूछा जाता है, उन्नाव जिले में स्थित है। नेक्स्ट देखते हैं, प्रदेश में सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की स्थापना की गई? तो सर्वप्रथम किस पक्षी विहार की, तो इसमें भी सही है, नवाबगंज पक्षी विहार की स्थापना की गई जो कि उन्नाव में पड़ता है। नेक्स्ट देखते हैं, प्रदेश का सर्वाधिक विस्तृत पक्षी विहार है, तो इसमें देखते हैं, इसमें सी सही, लाख बहोसी पक्षी विहार, ये प्रदेश का सबसे विस्तृत पक्षी विहार है। नेक्स्ट देखते हैं, ये मिलान करने के लिए है। <clears throat> तो इसमें देखते हैं, नवाबगंज पक्षी विहार ये उन्नाव में है, ओखला पक्षी विहार गौतम बुद्ध नगर में है, समसपुर पक्षी विहार जो रायबरेली में है, और पार्वती अरंगा पक्षी विहार एक गोंडा में है। तो इसका क्रम दो तीन चार एक। नेक्स्ट देखते हैं, अगला सवाल है, सोनभद्र में निम्न धातुओं में से कौन कौन धातु पाई जाती है? सही कूट का चयन करें। सोनभद्र में पूछा गया कौन कौन सी धातु पाई जाती है, तो इसमें भी सही है, दो तीन चार, यानी एंडुलासाइट, एंडालुसाइट, पायराइट और डोलोमाइट। यूरेनियम नहीं पाया जाता है, इसमें भी सही है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्न में से कौन सा वृक्ष जो कभी सामाजिक वानिकी में लोकप्रिय था अब एक पारिस्थितिकी आतंकवादी माना जाता है? तो इसमें डी सही है, यूकेलिप्टस को जो है पारिस्थितिकी आतंकवादी माना जाता है, जिसे सफेदा कहते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, प्रदेश का सबसे छोटा वन्यजीव विहार है, तो इसमें ए सही है, महावीर स्वामी वन्यजीव विहार, ये ललितपुर में पड़ता है। अगला सवाल देखते हैं, राष्ट्रीय वन नीति के अनुसार देश के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के कितने भाग पर वन होना चाहिए? तो इसमें डी सही है, एक बटा तीन भाग पे वन होना चाहिए। अगला सवाल देखते हैं, राज्य में एस्बेस्टस पाए जाते हैं, कहाँ पे पाए जाते हैं एस्बेस्टस? तो इसमें सी सही है, मिर्जापुर में एस्बेस्टस पाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, प्रदेश में सर्वप्रथम उन्नीस सौ सत्तावन में किस वन्य जीव विहार की स्थापना की गई थी? तो इसमें देखते हैं, <clears throat> इसमें ये सही है, चंद्रप्रभा वन्य जीव विहार चंदौली, इसकी स्थापना की गई थी। अगला सवाल देखते हैं, राज्य में एक बब्बर शेर सफारी स्थापित किया जा रहा है, कहाँ पे किया जा रहा है? <clears throat> तो इसमें देखते हैं, इसमें सी सही है, इटावा में स्थापना इसकी की जा रही है। नेक्स्ट देखते हैं, उत्तर प्रदेश में यूरेनियम उपलब्ध है, कहाँ पे उत्तर प्रदेश में यूरेनियम उपलब्ध है? इसमें ये सही है, ललितपुर जिले में उपलब्ध है। अगला प्रश्न, ये कथन और कारण है, तो कथन है वन वन नवीनीकरण संसाधन है, कारण ये पर्यावरण की गुणवत्ता को बढ़ाते हैं। तो इसमें देखते हैं, इसमें बी सही है, ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। अगला सवाल, ऑपरेशन ग्रीन परियोजना उत्तर प्रदेश में शुभारंभ हुआ था, यानी ऑपरेशन ग्रीन परियोजना का उत्तर प्रदेश में कब शुभारंभ हुआ था, ये मोस्ट है, ये कई बार पूछा गया, बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। <clears throat> तो ये सी सही है, इसमें 2001 में जो इसका शुभारंभ हुआ था। <clears throat> उत्तर प्रदेश में कोयले के भंडार पाए जाते हैं, कहाँ पे पाए जाते हैं पूछा गया है, तो इसमें भी सही है, सिंगरौली क्षेत्र में, जो कि सोनभद्र मिर्जापुर एरिया में पड़ता है। नेक्स्ट देखते हैं, ये मिलान करने के लिए है, कहाँ कहाँ पे कौन कौन से पाए जाते हैं। <clears throat> तो इसमें देखते हैं, सो तो इसमें देखते हैं सोनभद्र में चूने का पत्थर, प्रयागराज में शीशे वाली बालू, <clears throat> ललितपुर में तांबा और मिर्जापुर में नॉन प्लास्टिक फायर क्ले, ये है इसका क्रम। अगला सवाल देखते हैं, निम्न जनपदों में कौन सर्वाधिक वनाच्छादित है? निम्न जनपदों में, तो इसमें डी सही है, सोनभद्र जो सर्वाधिक वनाच्छादित है। अगला सवाल देखते हैं, सुराहताल पक्षी विहार स्थित है, सुराहताल पक्षी विहार अवस्थित है, कहाँ पे अवस्थित है? तो इसमें डी सही है, ये बलिया में अवस्थित है। अगला सवाल, निम्न में से कौन सही सुमेलित नहीं है, ये पूछा गया है। <clears throat> तो कौन सुमेलित नहीं है, तो आइए देखते हैं कौन सा सुमेलित नहीं है। कोयला जो सोनभद्र में पाया जाता है, बलुआ पत्थर मिर्जापुर में पाया जाता है, सिलिका बालू प्रयागराज में पाया जाता है, यूरेनियम झांसी में नहीं पाया जाता, बल्कि ये ललितपुर में पाया जाता है यूरेनियम ललितपुर में। अगला सवाल है, प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार है, प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार है, तो इसमें देखते हैं, इसमें सी सही हतना हसितनापुर वन्यजीव विहार, ये प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव विहार है। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश में पाए जाने वाले प्रमुख खनिज हैं, कौन कौन से हैं? तो इसमें सी सही है, राख फास्फेट तथा डोलोमाइट, ये जो उत्तर प्रदेश के पाए जाने वाले प्रमुख खनिज हैं। अगला सवाल देखते हैं, निम्न में से कौन सा एक खनिज उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता? तो कौन सा नहीं पाया जाता? इसमें बी सही है, अभ्रक जो उत्तर प्रदेश में नहीं पाया जाता, बाकी चूना पत्थर, बॉक्साइट और जिप्सम में पाया जाता है। अगला सवाल है, निम्न में यूरेनियम कहाँ मिलता है, ये पूछा गया है। <clears throat> तो यूरेनियम कहाँ मिलता है उत्तर प्रदेश में? तो इसमें सी सही है, ललितपुर में ये मिलता है। अगला सवाल, राष्ट्रीय चंबल अभयारण्य निम्न में से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? तो ये देखते हैं, इसमें सी सही है, हरियाणा का हिस्सा नहीं, बाकी उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान का हिस्सा है राष्ट्रीय चंबल अभयारण्य। नेक्स्ट देखते हैं, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से कौन सा वन्य जीव अभयारण्य उन्नीस सौ पचहत्तर में स्थापित किया गया था? तो इसमें देखते हैं उन्नीस सौ पचहत्तर में कौन स्थापित किया गया था, इसमें भी सही है, कतरनिया घाट वन्य जीव विहार को जो है उन्नीस सौ पचहत्तर में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट, निम्न में से किसका प्रयोग राष्ट्रीय जलमार्ग के रूप में किया जा रहा है, यानी कहाँ से कहाँ तक जो है, तो इसमें ये सही है, प्रयागराज एवं हल्दिया के मध्य गंगा का <clears throat> जो कि हावड़ा के आसपास है। नेक्स्ट देखते हैं, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे कितने जिलों से गुजरती है? बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो इसमें डी सही है, नौ जिलों से गुजरती है। बड़ा ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। <clears throat> नेक्स्ट देखते हैं, पूर्व पश्चिम और उत्तर दक्षिण कॉरिडोरों छह लेन के राष्ट्रीय राजमार्ग को एक दूसरे पर मिलने का स्थान है कहाँ पे? <clears throat> बहुत बार पूछा गया है, ये सही सही है, इसमें झांसी में ये मिलते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से जीटी रोड कहाँ से नहीं गुजरती है? तो इसमें देखते हैं कहाँ से नहीं गुजरती है। इसमें जो है, इसमें सी सही है, अलीगढ़ से नहीं गुजरती है। बाकी जो है <clears throat> प्रयागराज, आगरा एवं पंडित दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन, यानी उसको कहते हैं मुगलसराय से गुजरती है। अगला सवाल देखते हैं, निम्न में से कौन राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन से नहीं जुड़ा है? तो राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन से नहीं जुड़ा है, तो इसमें बी सही है, भोपाल जो है राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या तीन से नहीं जुड़ा है। अगला सवाल है, ये मिलान करने के लिए है, <clears throat> तो देखते हैं, प्रयागराज में बमरौली हवाई अड्डा है, कानपुर में चकेरी हवाई अड्डा है, लखनऊ में अमौसी हवाई अड्डा है, वाराणसी में बाबतपुर हवाई अड्डा है। तो इसका यही क्रम है, दो चार एक तीन। तो अगला देखते हैं, अगला सवाल देखते हैं, उत्तर दक्षिण तथा पूर्व पश्चिम गलियारे गलियारे मिलते हैं कहाँ पे? इसमें ये सही है, झांसी में मिलते हैं ये। अगला सवाल देखते हैं, गंगा नदी के निम्न में से किस भाग को राष्ट्रीय जलमार्ग घोषित किया गया है? <clears throat> गंगा नदी के, तो ये जो है ये सही है, प्रयागराज से हल्दिया तक, यानी इलाहाबाद से हल्दिया तक। नेक्स्ट देखते हैं, उत्तर प्रदेश से शुरू होने वाला सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है कौन सा है? तो एन एच सेवन, इसमें डी सही है। एन एच सेवन जो है उत्तर प्रदेश से गुजर होने शुरू होने वाला राष्ट्रीय राजमार्ग है। नेक्स्ट देखते हैं, प्रदेश में कुल कितनी हवाई पट्टियां या हवाई अड्डे हैं? तो इसमें देखते हैं, इसमें सी सही है, छियालीस जो है हवाई पट्टियां हवाई अड्डे हैं। नेक्स्ट देखते हैं, ये भी सुमेलित करने के लिए है, ये हवाई अड्डा और नगर कहाँ पर स्थित है? तो बमरौली जो प्रयागराज में है, चकेरी कानपुर में है, हिंडन जो गाजियाबाद में है, फुर्सतगंज रायबरेली में है। अगला देखते हैं, उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा नगर राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो द्वारा नहीं जोड़ा जाता? तो दो द्वारा नहीं जोड़ा जाता, इसमें सी सही है, लखनऊ को जो है राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या दो द्वारा नहीं जोड़ा जाता। नेक्स्ट देखते हैं, प्रदेश में सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन है? बड़ा ही महत्वपूर्ण है। तो इसमें देखते हैं कौन सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग है। इसमें ये सही है, एन एच टू, राष्ट्रीय राजमार्ग नेशनल हाईवे संख्या टू जो है। अगला देखते हैं, ये मिलान करने के लिए है, नगर है और हवाई अड्डा। तो लखनऊ में अमौसी है, वाराणसी में बाबतपुर है, कानपुर में चंदेरी है, आगरा में खेरिया है। तो ये है इसका क्रम। अगला देखते हैं, निम्नलिखित में से देश का सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग कौन सा है? तो इसमें देखते हैं कौन सा है। तो इसमें प्रयागराज हल्दिया इसमें सही है, ये सबसे लंबा आंतरिक जलमार्ग है। नेक्स्ट देखते हैं, यमुना एक्सप्रेसवे किन के बीच है? तो ये आगरा और ग्रेटर नोएडा के बीच में स्थित है, इसमें भी सही है, मोस्ट है। यमुना एक्सप्रेसवे पूछा जा सकता है कहाँ पे है, किसके बीच में। नेक्स्ट देखते हैं, यमुना एक्सप्रेसवे निम्न में से कहाँ से नहीं गुजरती है? तो कहाँ से नहीं गुजरती है पूछा गया है, तो इसमें सी सही है, हाथरस से नहीं गुजरती, बाकी गौतम बुद्ध नगर, अलीगढ़ और मथुरा से गुजरती है यमुना एक्सप्रेसवे। अगला सवाल देखते हैं, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? तो इसमें देखते हैं कौन सा सुमेलित नहीं है। कानपुर चकेरी सही है, वाराणसी बाबतपुर सही है, लखनऊ मौसी सही है, आगरा फुर्सतगंज नहीं है, आगरा जो है खेरिया है और फुर्सतगंज ये रायबरेली में पड़ता है। नेक्स्ट देखते हैं, लखनऊ आगरा ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे निम्न में से किस जिले से नहीं गुजरती? तो इसमें देखते हैं किस जिले से नहीं गुजरती। इसमें ए सही है, कानपुर देहात से नहीं गुजरती। ये कानपुर नगर से गुजरती है लेकिन कानपुर देहात से नहीं गुजरती। नेक्स्ट देखते हैं, देश की तीसरी रेल कोच फैक्ट्री स्थापित की गई है कहाँ पे? तो इसमें भी सही है, रायबरेली में स्थापित की गई है। अगला देखते हैं, राष्ट्रीय राजमार्ग विकास परियोजना के उत्तर दक्षिण तथा पूर्व पश्चिम गलियारे मिलते हैं, कहाँ पे मिलते हैं? <clears throat> तो इसमें भी सही है, झांसी में मिलते हैं। अगला सवाल देखते हैं, आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे की लंबाई है लगभग कितने किलोमीटर, ये पूछा गया है। तो इसमें ए सही है, 300 किलोमीटर है। अगला सवाल देखते हैं मित्रों, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर लीजिए, जिससे मेरी हर नई वीडियो की सूचना मिल जाए। तो अगला देखते हैं, हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा मिला है? तो इसमें देखते हैं, इसमें कुशीनगर हवाई अड्डे को जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा मिला है।